हेलो दोस्तों, नमस्कार, स्वागत है आप सभी लोगों का Gulab Guru computer smart class में। दोस्तों, आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको कंप्यूटर की कुछ basic जानकारियां बताने वाला हूं जो आप में से काफ़ी सारे लोगों को नहीं पता होती है। आज मैं आपको जो कंप्यूटर की basic जानकारी बताऊंगा उसके अंदर हम लोग जो है डेस्कटॉप की सेटिंग के बारे में सीखेंगे, आइकन की सेटिंग के बारे में सीखेंगे, साथ ही जो है डिस्प्ले की सेटिंग के बारे में सीखेंगे। इसके अलावा माउस को राइट क्लिक करने पे जो भी ऑप्शन आते हैं उन ऑप्शन के बारे में एक एक करके पूरा डिटेल में मैं आपको जानकारी देने वाला हूं। तो अगर आप कंप्यूटर सीख चुके हैं या फिर अभी आप कंप्यूटर सीख रहे हैं और इन चीज़ों के बारे में आपको नहीं पता है तो ये वीडियो आपके लिए है। आप इस वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा और पूरा लास्ट तक देखिएगा। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है गुलाब और आप देख रहे हैं Gulab Guru computer smart class. Video पसंद आएगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब तो आप ज़रूर करिएगा। देखिए दोस्तों, जब आप अपने डेस्कटॉप पर राइट क्लिक करेंगे तो यहाँ पर बहुत सारी सेटिंग आती है। एक एक करके इन्हीं सभी सेटिंग के बारे में मैं आपको पूरा डिटेल में इस वीडियो के अंदर समझाने वाला हूँ। तो सबसे पहले बात करते हैं कि ये सेटिंग आपको लानी कैसे है। तो देखिए, सेटिंग लाने के लिए आप अपने डेस्कटॉप पर माउस का राइट क्लिक करिए, यानी राइट बटन को क्लिक करिए तो ये सारे ऑप्शन आते हैं। यहाँ पर जो सबसे पहला ऑप्शन है वो View का है और ये जो View है ना वो आपके डेस्कटॉप पर जो आइकन है उनको देखने के लिए ये सेटिंग है। जैसे कि अगर आप जो है अपने डेस्कटॉप पर रखे आइकन को लार्ज आइकन में देखना चाहते हो तो आप जो इस पर क्लिक करेंगे, या फिर यहाँ पर एक शॉर्टकट भी दिया गया है कंट्रोल शिफ्ट और टू बटन। और ये जो टू बटन है ना वो ए बी सी डी जो दिए गए हैं इनके ऊपर जो नंबर की है एक दो तीन चार वो वाले होने चाहिए, ये आपको ध्यान देना है। और इसके अलावा अगर आप मीडियम आइकन में देखना चाहते हो तो यहाँ पर जो है कंट्रोल शिफ्ट थ्री बटन है। और बिल्कुल स्मॉल आइकन में देखना चाहते हो, जैसा कि अभी के टाइम में ये सेलेक्ट है, बिल्कुल वैसा देखना चाहते हो तो आप इस पर क्लिक कर सकते हो, या फिर इसकी शॉर्टकट भी बताई गई है। तो यहाँ पर मैं जो है सबसे पहले लार्ज आइकन पर क्लिक कर देता हूँ। देखिए हमारे डेस्कटॉप पे जितने भी आइकन थे वो सारे के सारे लार्ज हुए हैं। फिर दोबारा से हम लोग चलेंगे राइट क्लिक करके View पर और यहाँ पर जो है हम लोग मीडियम पर क्लिक कर देंगे तो देखिए मीडियम कुछ इस तरीके से आ गया है, मतलब थोड़ा सा छोटा रहेगा। फिर यहाँ पर आने के बाद स्मॉल पर क्लिक कर देंगे तो बिल्कुल स्मॉल से एडजस्ट हो जाएगा। समझ में आ रहा है। View के अंदर जो अगली सेटिंग है वो है ऑटो अरेंज आइकन की। अगर आप इस पर क्लिक कर दोगे तो ये जो आइकन है ना वो ऑटोमेटिक जो है अरेंज होते रहेंगे, मतलब एक के बाद दूसरा, दूसरे के बाद तीसरा, इस तरीके से ऑटोमेटिक जो है अरेंज होते रहेंगे जब आप इस ऑप्शन को क्लिक कर दोगे। और जो अगला ऑप्शन है अलाइन आइकन टू ग्रिड, अगर आप इस पर टिक कर दोगे तो ये जो बिल्कुल सीध में है ना, बिल्कुल सीध में ये जो है अलाइन रहेंगे, यानी ऊपर से भी बिल्कुल सीध में रहेंगे और इधर से भी बिल्कुल सीध में रहेंगे। ये वाली सेटिंग को ऑन करने के बाद ये सेटिंग मेरी ऑन है। और अगली जो सेटिंग है वो है शो डेस्कटॉप आइकन।
आपने अक्सर देखा होगा कि आपके डेस्कटॉप पर कुछ इस तरीके से इंटरफेस दिखाई देता है, यानी आपके डेस्कटॉप पर आइकन ही नहीं दिखाई देते हैं। और जिन लोगों को नहीं पता है वो काफ़ी ज़्यादा परेशान हो जाते हैं आइकन ढूंढने में। लेकिन अगर आपके साथ ऐसा हो गया है कि आपका डेस्कटॉप का आइकन दिखाई नहीं दे रहा है तो बस आपको माउस का राइट क्लिक करना है, यहाँ पर View पर जाकर के शो डेस्कटॉप आइकन पर क्लिक कर देना है, डेस्कटॉप के आइकन दिखाई देंगे। तो यहाँ से आपको ये वाली सेटिंग का समझ में आ गया होगा कि शो डेस्कटॉप आइकन, यानी कि अगर आपको जो है अपने डेस्कटॉप पर आइकन को शो करवाना हो, दिखाना हो, तो आप इस सेटिंग को ऑन करके रखेंगे। जैसा कि अभी ये जो है चेक बॉक्स यहाँ पर लग गया है, ये ऑन है। लेकिन अगर आप जो है इस पर टिक कर दोगे, इसको हटा दोगे, तो वो हाइड भी हो जाएगा, यानी इसी से आप शो भी कर सकते हो, हाइड भी कर सकते हो। तो डेस्कटॉप पर आइकन को शो और हाइड करने के लिए ये सेटिंग का इस्तेमाल किया जाता है। फिलहाल ये सारी सेटिंग हमने समझ ली है। बात करते हैं अगली वाली सेटिंग के बारे में। तो यहाँ पर ये जो अगली सेटिंग है वो Sort by है। इस सेटिंग का इस्तेमाल करके आप डेस्कटॉप पे रखे आइकन को शॉर्ट कर सकते हो, नेम वाइज सॉर्ट कर सकते हो, साइज वाइज, आइटम वाइज और डेट मॉडिफाई वाइज। अब नेम वाइज कैसे सॉर्ट होगा, देखिए नेम वाइज पे अगर आप क्लिक कर दोगे तो ए से लेकर के स्टार्ट होगा और जेड तक जाएगा, यानी कि सबसे पहले वो वाले फोल्डर या फिर प्रोग्राम या फिर फाइल आएंगे जिनका नाम जो है ए से स्टार्ट होगा, उसके बाद बी, सी, डी इस तरीके से जेड तक आएंगे। कब आएंगे? जब आप यहाँ पर Sort by में नेम को सिलेक्ट कर दोगे। लेकिन अगर आप जो है साइज पर क्लिक कर दोगे तो क्या होगा, जब आप साइज पर क्लिक कर दोगे तो जिस आइकन का साइज सबसे ज्यादा होगा वो सबसे टॉप पर होगा और जिस आइकन का सबसे साइज जो है कम होगा वो सबसे नीचे होगा। समझ रहे हो? इसको आप इस तरीके से समझिए कि किसी भी फाइल या फोल्डर या फिर जो है प्रोग्राम का साइज जो है दो एम बी है और एक और प्रोग्राम आपने डेस्कटॉप पर रखा है जिसका साइज जो है पचास एम बी है, तो पचास एम बी वाला सबसे ऊपर रहेगा, उसके बाद ही जो है दो एम बी वाले का नाम आएगा। तो इतना बस आपको समझना है। Sort by में अगर साइज को आप क्लिक कर देते हो तो जितना बड़ा साइज वाला रहेगा वो सबसे ऊपर रहेगा और जितना छोटा साइज वाला रहेगा वो सबसे नीचे रहेगा। इसी के नीचे आपको एक अगली सेटिंग मिलती है आइटम टाइप। इस पर आप क्लिक कर दोगे तो आइटम टाइप जिस तरीके से डिफॉल्ट आता है ना, जैसे मैं इस पर क्लिक करता हूँ तो देखिए जब डिफॉल्ट आया था तो इसी तरीके से था, तो ये आइटम टाइप का हो जाएगा। ठीक है, फिलहाल हम लोग जो है पहले जैसा इसे कर देते हैं। मैं यहाँ पर शॉर्ट में जाकर के नेम वाइज मैंने क्लिक किया था तो नेम वाइज ही हमारा सही रहेगा। इसके बाद जो है इसके अंदर जो अगला सेटिंग है वो है डेट मॉडिफाई को लेकर के है। डेट मॉडिफाई पर अगर आप क्लिक कर दोगे तो जो सबसे पहली डेट को आपने बनाया होगा वो सबसे पहले आइकन आपको दिखाई देगा, उसके बाद वाली डेट को जो आपने फोल्डर, फाइल या प्रोग्राम को बनाया होगा वो उसके बाद दिखाई देगा। इसको आप इस तरीके से समझिए कि एक फोल्डर को आपने जो है एक तारीख को बनाया और दूसरे फोल्डर को आपने पांच तारीख को बनाया, तो जब आप डेट मॉडिफायर पर क्लिक कर दोगे तो पहली तारीख को जो फोल्डर आपने बनाया था वो सबसे ऊपर रहेगा और जो पांच तारीख को बनाया था या फिर दस तारीख को बनाया था, जब भी बनाया था उसके बाद वाला जो फोल्डर वो जो है उसके बाद ही आएगा। यानी कि डेट वाइज भी आप यहाँ पर जो है मॉडिफाई करके आइकन को अरेंज कर सकते हो। यहाँ से आपको ये भी सेटिंग समझ में आ गई होगी। अगली जो सेटिंग है वो है रिफ्रेश को लेकर के। यहाँ पर हम क्लिक करके डेस्कटॉप पर रखे आइकन को या फिर कहें कंप्यूटर को रिफ्रेश करते हैं। रिफ्रेश करने से ये फायदा होता है थोड़ा सा कि हमारे कंप्यूटर की स्पीड जो है थोड़ी सी पुशअप हो जाती है, थोड़ी सी बढ़ जाती है। तो यहाँ तक हमने सेटिंग को समझ लिया है। इसमें जो अगली सेटिंग है वो न्यू को लेकर के है। जब आप न्यू पर क्लिक करोगे तो जैसे ही आप न्यू पर जाओगे तो यहाँ पर ढेर सारी ड्रॉप डाउन लिस्ट खुलेगी। इसके अंदर भी हम लोग एक एक चीज़ों को समझ लेते हैं। देखिए, जब आप न्यू पर लेके जाओगे तो यहाँ पर आप एक नया फोल्डर बना सकते हो। बस आप इस पर क्लिक करोगे, एक नया फोल्डर इस तरीके से बन जाएगा। और दूसरी बात यहाँ पर यह है कि न्यू पर क्लिक करके एक शॉर्टकट भी बना सकते हो। आप बस शॉर्टकट पर क्लिक करिए। यहाँ पर जो है आपको यूआरएल मांगा जाएगा। जो भी आप यूआरएल टाइप करना चाहते हो उसको जो है यहाँ पर बस आपको टाइप कर देना है। जैसे मैं gulab guru डॉट कॉम से मैं एक जो है यहाँ पर बना लेता हूँ शॉर्टकट और मैं नेक्स्ट पे क्लिक करूँगा। ये देखिए जो है इसका नाम हमसे पूछ रहा है रखने के लिए, तो हम यहाँ पर जो है नाम टाइप करते हैं GULAB GURU और इसके बाद फिनिश पर क्लिक कर देंगे। तो ये देखिए एक शॉर्टकट बन गया है। जब मैं इस पर क्लिक करूँगा तो सीधी जो है मेरी वेबसाइट खुलेगी। मैं इसको ओपन करके भी दिखा देता हूँ। मैं डबल क्लिक करता हूँ तो देखिए ये जो है ओपन होना शुरू हो गया है और वेबसाइट भी खुल गई है। तो इस तरीके से भी आप जो है यहाँ पर शॉर्टकट बना सकते हो। राइट क्लिक करके न्यू पे जा करके यहाँ पर शॉर्टकट पे आप यहाँ पर वेबसाइट ही नहीं और भी बहुत सारे शॉर्टकट को जो है क्रिएट कर सकते हो। इसके अलावा पहले तो मैं इन दोनों को जो है डिलीट करता हूँ। शिफ्ट के साथ डिलीट करेंगे तो ये जो है परमानेंटली डिलीट हो जाएगा। मैं इसको यस पर क्लिक कर दूंगा, हमेशा के लिए डिलीट हो जाएगा। ये हमारे रिसाइकिल बिन में नहीं जाता है। अब जो इसके अंदर अगली सेटिंग है वो क्या है कि दो चीज़ों का इस्तेमाल करके आप नया फोल्डर और नया शॉर्टकट तो बना ही सकते हो। इसके अलावा आप जो है न्यू पर जा करके कई सारे प्रोग्राम को ओपन भी कर सकते हो। जैसे आपको माइक्रोसॉफ्ट का एक्सेस एप्लीकेशन को ओपन करना हो तो ओपन कर सकते हो। इसके बाद ms word को ओपन कर सकते हो, power point को, photoshop को ओपन कर सकते हो, पब्लिशर को, टेक्स्ट डॉक्यूमेंट यानी word pad को ओपन कर सकते हो। इसके अलावा Excel को भी ओपन कर सकते हो। तो ये सारे प्रोग्राम भी आप राइट क्लिक करके इन्हें डायरेक्ट यहाँ से एक्सेस कर सकते हो यानी यूज़ कर सकते हो। जैसे कि मैं आपको ms word open करके दिखा देता हूँ। मैं इस पर क्लिक करूंगा। क्लिक करते ही देखिए यहाँ पर एक शॉर्टकट बन करके आ जाएगा। हम इस पर डबल क्लिक करेंगे तो माइक्रोसॉफ्ट वर्ड हमारे सामने ओपन हो जाएगा। तो इस तरीके से आप राइट क्लिक करके न्यू पर जा करके यहाँ से प्रोग्राम को भी ओपन कर सकते हो। फिलहाल न्यू के अंदर जितने भी ऑप्शन थे उन सभी के बारे में मैंने आपको बता दिया है। अब बात करते हैं अगली सेटिंग के बारे में जो कि है डिस्प्ले सेटिंग। इस पर क्लिक करके आप अपनी डिस्प्ले की सेटिंग को बदल सकते हो। बस आप इस पर क्लिक करिए। जैसे ही आप क्लिक करोगे तो जो भी आपके डिस्प्ले की सेटिंग होगी वो आपके सामने आ जाएगी। जैसे कि देखिए डिस्प्ले का जो रेजुलेशन हमारा है वो इतना सिलेक्ट है। आप चाहो तो इसे बदल भी सकते हो, यहाँ पर जो भी बदलना चाहो डिस्प्ले की सेटिंग करके। इसके बाद जो इसका स्केल है उसको भी कम या ज़्यादा कर सकते हो। फिलहाल मैं आपको यहाँ पर एक बात बताना चाहूँगा कि जो डिफ़ॉल्ट आपका सेट है ना वही रहने देना है आपको यहाँ पर, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछ रहा है लैंडस्केप या पोर्ट्रेट, तो हमारा जो डिफ़ॉल्ट रहेगा हम उसको ही रहने देंगे। बेसिकली लैंडस्केप और पोर्ट्रेट में क्या होगा, लैंडस्केप अभी जो आपकी स्क्रीन इस तरीके से दिखाई दे रही है ये लैंडस्केप है, पोर्ट्रेट कर दोगे तो खड़ी स्क्रीन दिखाई देगी। फिलहाल जो सेटिंग है हम इसको इसी तरह से रहने देंगे। इसके अलावा अगर आपके कंप्यूटर या फिर लैपटॉप में विंडोज 11 या फिर 10 होगा तो उसमें नाइट लाइट भी दिया गया है, आप नाइट मोड को यहाँ से एक्टिवेट कर सकते हो। बस इस पर क्लिक करोगे ये जो है ऑन हो जाएगा, नाइट मोड जो है एक्टिवेट हो जाएगा। फिलहाल जो है हम इसे बंद करते हैं। तो ये कुछ डिस्प्ले की सेटिंग थी। आप यहाँ पर जो है ग्राफिक्स वगैरह की भी सेटिंग कर सकते हो, एडवांस डिस्प्ले की भी सेटिंग कर सकते हो। तो इस तरीके से आप जो है डेस्कटॉप पर ही राइट क्लिक करके यहाँ पर डिस्प्ले की सेटिंग में भी जा सकते हो और वहाँ पर भी सेटिंग कर सकते हो। इसके अलावा जो अगली सेटिंग है वो है पर्सनलाइज की। आप इस पर क्लिक करके अपने टास्क बार का कलर चेंज कर सकते हो, डेस्कटॉप पर फोटो वगैरह कोई दूसरा थीम इस्तेमाल करना हो उसे इस्तेमाल कर सकते हो। कैसे, देखिए आपको राइट क्लिक करके यहाँ पर जाना है पर्सनलाइज पर, इस पर क्लिक करिए। इसके बाद जो है पर्सनलाइज की विंडो खुलेगी। यहाँ से आप चाहो तो अपने डेस्कटॉप का बैकग्राउंड चेंज कर सकते हो, जो भी आप इसके अंदर कलर रखना चाहो। इसके अलावा आप थोड़ा सा बैक आने के बाद यहाँ पर जो है इसका कलर करेक्शन भी कर सकते हो, जो भी कलर करेक्शन करना हो। इसके अलावा यहाँ पर जो है थीम बहुत सारे दिए गए हैं, आप इन थीम को भी इस्तेमाल कर सकते हो और चाहो तो ब्राउज थीम पर क्लिक करके और भी बहुत सारे थीम को यहाँ पर यूज कर सकते हो। इसके अलावा जो है स्क्रीन को लॉक कर सकते हो, टेक्स्ट इनपुट कर सकते हो, टास्क बार की सेटिंग को ओपन कर सकते हो, फॉन्ट को जो है आप यहाँ से इंस्टॉल और मैनेज कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं आपको एक दो सेटिंग करके दिखा देता हूँ ताकि आपको पूरा अच्छे तरीके से समझ आ जाए। जैसे कि हमें मान लीजिए बैकग्राउंड में इमेज लगाना है तो हम इस पर क्लिक करेंगे बैकग्राउंड पे। इसके बाद जो है हमको ये जो सॉलिड कलर लिखा हुआ है इस पर क्लिक करना है और यहाँ पर एक पिक्चर का ऑप्शन मिलेगा। पिक्चर पे हम जैसे ही क्लिक करेंगे तो जो भी हमारे कंप्यूटर में पिक्चर होंगी वो इस तरीके से दिखाई देंगी। आप चाहो तो ब्राउज फोटो पर क्लिक करके अपने कंप्यूटर में से कोई दूसरी पिक्चर को भी सिलेक्ट कर सकते हो। तो यहाँ पर मैं कोई दूसरी पिक्चर को ही ले लेता हूँ। मान लीजिए मुझे जो है यही पिक्चर पसंद आ गई है, मैं इसी पिक्चर को यूज़ करना चाहता हूँ। तो मैंने चूज पिक्चर पे क्लिक कर दिया। यहाँ पर जो है चूज पिक्चर पे क्लिक करेंगे तो वो फोटो यहाँ पर आ जाएगी। देख सकते हो यहाँ पर दिखाई दे रहा है। अब जो है आपका जो डेस्कटॉप पर ये फोटो सेट हो चुकी है, मैं आपको दिखा देता हूँ। ये देखिए डेस्कटॉप पर हमारा कुछ इस तरीके से फोटो सेट हो गया जो अभी हमने लगाया है। मान लीजिए इसको आपको पहले जैसा करना है, दोबारा से यहीं पर आकर के यहाँ पर क्लिक करके सॉलिड कलर भरना चाहते हो या स्लाइड शो करना चाहते हो, जो भी आप करना चाहते हो उस पर क्लिक करिए। जो भी कलर आपको पसंद है यहाँ से वो कलर सेलेक्ट करिए। जैसे ही आप कलर सेलेक्ट करोगे यहाँ पर सेव करने का कोई भी ऑप्शन नहीं है। ये बात कर रहे हैं हम लोग विंडोज 11 की। विंडोज 11 में बस आप सेलेक्ट करिए, सारा का सारा काम ऑटोमेटिक हो जाएगा। अगर आप जो है विंडोज 7 इस्तेमाल करते हैं तो उसमें जो है नीचे की साइड में सेव का ऑप्शन मिलता है। आप जैसे ही सेव पर क्लिक करेंगे तो आपके जो डेस्कटॉप पर है वो जो भी फोटो, जो भी कलर, जो भी थीम आपने लगाई होंगी वो सेट हो जाएंगी। तो यहाँ पर हमने जो है पर्सनलाइज सेटिंग तक समझ लिया है। इसके अंदर एक और सेटिंग है शो मोर ऑप्शन का, हम इस पर जैसे ही क्लिक करेंगे यहाँ पर आपको जो है विंडोज 7 अगर आप इस्तेमाल करते हो तो कुछ इसी तरीके से राइट क्लिक करने से ऑप्शन आता है, जिसमें बेसिकली वही सारी सेटिंग दी गई है जो अभी हमने समझी है। जैसे View में large icon, medium icon, small icon, auto arrange icon, auto align icon वाला जो ऑप्शन है, और इसके बाद शो डेस्कटॉप आइकन है। इसके बाद सॉर्ट करना हो नेम से, साइज से, डेट मॉडिफाइड से रिफ्रेश करना हो, यहाँ पर अगर आपने कोई भी चीज़ को कॉपी किया हो तो पेस्ट भी कर सकते हो, अंडो न्यू कर सकते हो, यानी कंट्रोल जेड से जो हम लोग अंडो करते हैं वो कर सकते हो। इसके अलावा न्यू पर क्लिक करके फोल्डर, फाइल या फिर किसी भी प्रोग्राम को ओपन करना हो तो सेम वही काम कर सकते हो, डिस्प्ले की सेटिंग कर सकते हो और पर्सनलाइज की सेटिंग जा करके कर सकते हो। तो फिलहाल दोस्तों राइट क्लिक करने से जो भी ऑप्शन आते हैं एक एक करके मैंने आपको सभी ऑप्शन के बारे में बिल्कुल डिटेल में अच्छे तरीके से बताया है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया है तो आप इस वीडियो को ज़रूर लाइक करिए, साथ में अपने दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को शेयर करिए ताकि उन्हें भी इस जानकारी के बारे में पता चले। चैनल पर अगर नए हो, अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। अगर आपके मन में कोई सवाल है तो आप हमें नीचे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मिलेंगे फिर एक नई वीडियो में एक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।